Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने register डॉट जावा का कम्प्लीटली कोड क्रिएट किया था, मीन्स हमारा कम्प्लीटली ऐप अभी क्रिएट हो चुका था। अभी हम इसको फायरबेस से कनेक्ट करने वाले हैं। तो फायरबेस से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको मेक श्योर कि इंटरनेट ऑन करना है आपको, एंड आपको सबसे पहले ब्राउजर में चले जाना है। तो मैं ब्राउजर पे क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे सर्च बार में आपको सर्च करना होगा फायरबेस। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने फायरबेस को सर्च कर दिया तो यहाँ पे फर्स्ट जो दिखाई दे रहा है टॉप पे, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। फायरबेस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा गो टू कंसोल का, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप गो टू कंसोल करोगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाओगे दूसरे पेज में। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने गो टू कंसोल पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे रिसेंट प्रोजेक्ट, यहाँ पे जो ऑप्शन है बहुत सारे हमारे जो भी प्रोजेक्ट ऑलरेडी क्रिएट है वो यहाँ पे शो हो रही है। तो मैं यहाँ पे ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ and enter your project name में मैं अपना प्रोजेक्ट नेम दे देता हूँ, Login And Register. ठीक है, ये होने के बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है एंड इसको भी स्क्रॉल करना है नीचे एंड अगेन आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। एंड ये जो सिलेक्ट एंड अकाउंट है यहाँ पे जो भी डिफॉल्ट होता है उसको ही आपको सिलेक्ट करना है एंड क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है। ओके, आप देख सकते हो जैसे क्रिएट प्रोजेक्ट हमने कर दिया है वैसे creating your project please wait यहाँ पे शो हो रहा है। तो हम वेट करते हैं जब तक हमारा पूरा कम्प्लीटली सेटअप नहीं होता तब तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोजेक्ट सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है। तो मैं अभी कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे डैशबोर्ड में हम आ चुके हैं। तो अभी यहाँ पे जो एंड्रॉयड का सिंबल है यहाँ पे आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा। यहाँ पे देखो एंड्रॉयड पैकेज नेम एंटर करने के लिए बोल रहा है, तो आपको प्रोजेक्ट में जाना होगा। मैं प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ एंड Login में चले जाते हैं हम सबसे पहले। एंड टॉप में सबसे हमारा पैकेज नेम होता है। पैकेज नेम काफ़ी जगह होता है, आप कहाँ से भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ से पैकेज नेम को कॉपी कर देता हूँ। सेमी कॉलम को आपको कॉपी नहीं करना है, ध्यान में रखना है आपको। एंड यहाँ पे मैं कंट्रोल we से पेस्ट कर देता हूँ एंड आपका प्रोजेक्ट का नेम एंटर कर सकते हो आप, Register Page, या फिर जो भी आपको नेम एंटर करना है वो कर सकते हो। एस एच वन की भी आप एंटर कर सकते हो, बट ऑप्शनल है इसलिए मैं एंटर नहीं कर रहा हूँ। Register डॉट ऐप पे क्लिक करना है आपको। तो आप देख सकते हो जैसे हमने वहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद हम डाउनलोड गूगल सर्विस जेसन के इसमें आ चुके हैं। तो आपको इसको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है इस बटन पे। एंड जैसे इस पे क्लिक करोगे तो हमारी जो भी सर्विस जेसन फाइल रहेगी वो थोड़ी देर में डाउनलोड हो जाएगी। तो अभी मैं नेक्स्ट करता हूँ तब तक। एंड हमने सभी डिपेंडेंसी को पेस्ट ऑलरेडी किया है इसलिए आपको ज़रूरत नहीं है पेस्ट करने की। इसके बाद आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है एंड नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है।
ये होने के बाद आपको कंटिन्यू टू द कंसोल पे क्लिक कर देना है। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली सेटअप हो चुका है। अभी आपको जाना है प्रोजेक्ट सेटिंग में। तो मैं आ जाता हूँ, ये जो आपको सेटिंग है इस पर सबसे पहले आपको क्लिक करना है, प्रोजेक्ट सेटिंग पे क्लिक करना है, क्योंकि हमारी कोई भी गूगल सर्विस जेसन फाइल डाउनलोड नहीं हुई है, इसलिए हम इसको अगेन डाउनलोड करके देखेंगे। तो इसलिए सेटिंग पे, प्रोजेक्ट सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। तो आप देख सकते हो अभी हम प्रोजेक्ट सेटिंग पे आ चुके हैं एंड यहाँ से हम गूगल सर्विस जेसन फाइल पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया एंड जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हो यहाँ पे गूगल सर्विस जेसन फाइल अभी डाउनलोड हो रही है। ओके, तो ये तो हुआ सर्विस जेसन फाइल डाउनलोड अभी। तो इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोजेक्ट ओवरव्यू जो भी हमारा होम पेज होता है हम आ जाते हैं एंड बिल्ड पे क्लिक करना होगा आपको एंड ये जो ऑथेंटिकेशन है आपको इस पे क्लिक करना होगा। तो जैसे हम ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करेंगे तो ऑथेंटिकेशन के पेज में हम आ जाएंगे। इसके बाद आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना होगा। तो जैसे हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे तो सेम हमें प्रोग्रेस बार देखने के लिए मिल जाएगा एंड आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन ओपन हो चुके हैं। तो अभी हमें किस पे क्लिक करना होगा, ईमेल एंड पासवर्ड पे, क्योंकि अगर कोई भी यूज़र रजिस्टर करता है तो यहाँ पे ईमेल हमें शो होना चाहिए। ओके, तो इसलिए हमने ईमेल एंड पासवर्ड पे क्लिक कर दिया एंड इसको हम एनेबल कर देंगे। एनेबल करने के बाद आपको ये जो सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको इस पे क्लिक करना है। ये होने के बाद आप देख सकते हो ये जो ईमेल एंड पासवर्ड है वो एनेबल हो चुका है। अभी हमें क्या करना होगा, जो सर्विस जेसन फाइल है इस पे जाना होगा एंड इसको कंट्रोल सी से कॉपी करना होगा। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ एंड हम आ जाते हैं हमारे प्रोजेक्ट में। ये जो एंड्रॉयड है इस पे आपको क्लिक करना होगा, प्रोजेक्ट पे क्लिक करना होगा एंड प्रोजेक्ट के बाद इसको ओपन करना होगा एंड ये जो ऐप है इस पे आपको क्लिक करके कंट्रोल भी करना होगा। मीन जो भी सर्विस जेसन फाइल हमने कॉपी की यहाँ पे हमें पेस्ट करना होगा एंड ओके बटन पे हम क्लिक कर देते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Google service JSON file implement हो चुकी है। तो अभी हमारा जो भी फायरबेस का सेटअप था वो सब कम्प्लीटली हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले android studio में आना है, प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, अभी एंड्रॉयड पे क्लिक कर देना है। ये होने के बाद अभी हमें एक लॉगआउट का पेज क्रिएट करना है। ओके, तो ये जो एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल है यही हमारा लॉगआउट रहेगा। मीन्स अगर कोई रजिस्टर पे कोई क्लिक करेगा तो होम एक्टिविटी में चला जाएगा, मीन्स एक्टिविटी मेन में चला जाएगा। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ही मैं एक बटन इंप्लीमेंट कर देता हूँ लॉगआउट की। तो इसलिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे रिलेटिव लेआउट को आपको सिलेक्ट करना होगा। तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ रिलेटिव लेआउट। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो टेक्स्ट व्यू है उसको रिमूव करना होगा। तो मैं सबसे पहले टेक्स्ट व्यू को रिमूव कर देता हूँ।
एंड यहाँ से मैं सिलेक्ट कर देता हूँ बटन, तो एंड इसकी विड्थ दे देता हूँ रैप कंटेंट एंड सेम इसकी हाइट भी दे देता हूँ रैप कंटेंट। एंड यहाँ से आपको टेक्स्ट प्रोवाइड करना होगा बटन का, तो टेक्स्ट आपको प्रोवाइड करना है लॉग आउट। एंड यहाँ से आपको सेंटर में लेके जाना है इस बटन को, क्योंकि यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसलिए आपको करना होगा बस centre in parent true. Sorry, यहाँ पे हमने फॉल्स किया, यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है ट्रू। यही होने के बाद आपको ऑन क्लिक इम्प्लीमेंट करना है, तो लॉग आउट करके नेम दे देता हूँ मैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंटर वर्टिकल किए हमें, सेंटर वर्टिकल नहीं, हम सेंटर इन पेरेंट कर देंगे, सेंटर इन पेरेंट ट्रू, तो ये सेंटर में आ जाएगा। यहाँ पे एरर शो कर रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे ऑन क्लिक यूज किया है। ओके, तो इसको आपको बल्ब पे क्लिक करना है, शो कॉन्टेक्स्ट, एंड इसके बाद ये जो Create Login व्यू है इस पे आपको क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे क्या प्रोवाइड करेंगे हम, इंटेंट का यूज करेंगे। मीन्स मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर कोई लॉगआउट पे क्लिक कर देता है तो लॉगआउट पे क्लिक करने के बाद यूजर कहाँ जाएगा, Login पे पेज पे। क्यों? क्योंकि यूजर का ऑलरेडी जो भी है वो डेटा ऑलरेडी उसने रजिस्टर तो किया ही होगा, रजिस्टर में तो हम भेज नहीं सकते, इसलिए हम भेज देंगे यूजर को Login के पेज में। इसलिए हमें यूज करना होगा यहाँ पे इंटेंट का। तो मैं यहाँ पे इंटेंट प्रोवाइड कर देता हूँ, intent, intent is equal to new of intent, जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का name means main activity dot this comma जिस एक्टिविटी में जाना है तो हमें जाना है Login एक्टिविटी में, तो Login dot class. Okay, and semi column से इसको क्लोज कर देंगे एंड स्टार्ट एक्टिविटी हम प्रोवाइड कर देंगे। इसमें जो इंटेंट का नेम है इसको आपको प्रोवाइड करना होगा, तो मैं प्रोवाइड कर देता हूँ इंटेंट। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली लॉगआउट का भी वर्क हो चुका है। अगर कोई यूजर Login या Register कर लेगा तो वो चला जाएगा डायरेक्ट मेन एक्टिविटी में। अगर उसको लॉगआउट करना है तो लॉगआउट बटन क्लिक करके वो डायरेक्ट चला जाएगा Login डॉट एक्सएमएल में। तो अभी हमारा कम्प्लीटली फायरबेस का भी सेटअप हो चुका है एंड कम्प्लीटली कोडिंग भी क्रिएट हो चुकी है। तो अभी फाइनली हम अपने ऐप को रन करके देखते हैं। तो ऐप को रन करने के लिए सबसे पहले मैं डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ android studio के साथ। तो अभी मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है, यहाँ पे शो रहा होगा Oppo R M X eight one one. तो मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है ग्रेडल बिल्ड रनिंग। तो हम वेट करते हैं ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो जैसे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं तब तक।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है Gradle build finish in 17 second and अभी इंस्टॉल का प्रोग्रेस बार भी अभी शो हो रहा है। एंड यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है लॉन्च सक्सीड, मीन्स हमारे मोबाइल डिवाइस में थोड़ी देर में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन हमारी रन हो रही है Login ऐप, एंड हम Login ऐप का साइन इन पेज में भी आ चुके हैं। ठीक है, तो अभी ईमेल पे क्लिक करेंगे तो ईमेल भी वर्क कर रहा है, अगर पासवर्ड पे क्लिक करते हैं तो पासवर्ड भी वर्क कर रहा है। अगर साइन अप पे हम क्लिक करेंगे, जो नीचे दिखाई दे रहा है आपको साइन अप, इस पे हम क्लिक करेंगे तो हम साइन अप के पेज में भी चले जाएंगे। तो आप देख सकते हो हम साइन अप के भी पेज में आ चुके हैं। एंड अगर मैं साइन इन पे क्लिक करता हूँ, जो नीचे है, तो साइन इन पे अगर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो हम साइन इन पे भी चले जाएंगे। तो आप देख सकते हो हम साइन इन में आ चुके हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले साइन अप पे क्लिक करके देखते हैं। तो जैसे हम साइन अप पे क्लिक करेंगे तो हम आ जाएंगे साइन अप के पेज में। तो मैं अभी सबसे पहले नेम एंटर कर देता हूँ। तो नेम मैं अपना दे देता हूँ rohit ghate. एंड यहाँ पे आपको ईमेल कोई भी दे देनी है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ ईमेल आईडी अपनी। ये होने के बाद आपको पासवर्ड एंटर करना है, तो मैं पासवर्ड भी एंटर कर देता हूँ। आप विजिबल इनविजिबल भी कर सकते हो यहाँ से, जो कि हमने ड्रॉबल में सेट किया था। यहाँ से आप मेल फीमेल कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, तो अभी हम क्या करते हैं, साइन अप पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हम साइन अप पे क्लिक करते हैं तो देखते हैं हमारी क्या क्या एक्टिविटी शो होती है। तो आप देख सकते हो जैसे कि प्रोग्रेस बार यहाँ पे शो हो रहा है एंड रजिस्टर सक्सेसफुल का भी मैसेज आ चुका है। तो अभी हम क्या करते हैं, लॉगआउट पे हम क्लिक करके देखते हैं कि क्या होता है। तो जैसे हम लॉगआउट पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हो साइन इन पेज में हम आ चुके हैं। तो साइन इन हम करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ईमेल आईडी फिलअप कर दी है एंड यहाँ पे आपको कोई भी पासवर्ड एंटर करना है एंड Login पे क्लिक करके देखते हैं। यस, Login सक्सेसफुल मीन्स हमारा कम्प्लीटली ऐप अच्छे से वर्क कर रहा है। तो जो हमने यहाँ पे रजिस्टर किए वो डेटा अभी कम्प्लीटली फायरबेस में शो होगा। वो कैसे शो होगा मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो अभी हम फायरबेस में आ चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले यूजर्स में चले जाएंगे। तो जैसे हम यूजर्स पे चले जाएंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमने जीमेल आईडी से Login किए थे rohit ghate 442, वही यहाँ पे जीमेल आईडी भी शो हो रही है एंड यहाँ पे यूजर आईडी भी शो हो रही है। तो इस तरीके से आप अपने Login पेज को क्रिएट कर सकते हो या फिर साइन अप पेज को क्रिएट कर सकते हो एंड उसमें लॉगआउट का भी फंक्शन इजीली डाल सकते हो। तो आई होप गाइस अभी आपको कंप्लीटली समझ में आएगा कि sign in and sign up का पेज कैसे क्रिएट करते हैं। तो अगर आपको क्रिएट करना है तो आप खुद भी क्रिएट कर सकते हो। अगर मुझसे आप क्रिएट करवाना चाहते हो तो मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उससे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड मेरे से भी ये साइन अप पेज क्रिएट करके ले सकते हो। तो आई होप गाइस अभी आपको कंप्लीटली समझ में आएगा कि sign up and sign in page कैसे क्रिएट करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना।
हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।